हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए, आज का जो 12th physics में हमारा टॉपिक है वो है energy store inside a capacitor. Capacitor आप सभी जानते हैं एनर्जी को स्टोर करने के काम आता है, चार्ज को स्टोर करने के काम आता है। इस तरीके से CAPACITOR में दो प्लेट होंगी, आप सभी जानते हैं अच्छे से। एक प्लेट होगी पॉजिटिव होगी, दूसरी प्लेट हमारे पास ये नेगेटिव होगी। अब ये एक सिस्टम बना, इसको बोलते हैं हम CAPACITOR। अब यहाँ पे कितनी एनर्जी ये अपने अंदर स्टोर कर सकता है वो हमने फाइंड आउट करना है। तो उसको फाइंड आउट करने के लिए बेसिकली हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, वर्क डन पहले हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो देखिए, सबसे पहले जो चीज़ आपको सीखनी होगी वो आपको ये सीखना होगा कि जो यहाँ पे एनर्जी स्टोर होगी वो किसकी फॉर्म में होगी, वो होगी इलेक्ट्रोस्टैटिकल पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में। और electrostatical potential energy find out करेंगे हम वर्क डन की फॉर्म में। यानी कि जो मेन चीज़ है यहाँ पे वो आपको ध्यान में रखनी है, वो आपको वर्क डन निकालना यहाँ पे आना चाहिए कि यहाँ पे जो चार्ज स्टोर होगा तो कितना वर्क डन हमें यहाँ पे करना पड़ेगा। तो हमने मान लिया स्टूडेंट यहाँ पे कि कोई CAPACITOR है, इस CAPACITOR की कैपेसिटी है सी, यानी कि ये सी माइक्रोफैराड अपने अंदर एनर्जी को स्टोर कर सकता है। अब यहाँ से अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए यहाँ पे और क्या आपको लगाना पड़ेगा, तो हम बोल देंगे एक बैटरी भी हमें यहाँ पे लगानी पड़ेगी। बैटरी लगाएंगे तभी तो ये अपने अंदर चार्ज को स्टोर करेगी। तो इस तरीके से हमने एक बैटरी को इस CAPACITOR की दोनों प्लेट के साथ यहाँ पे हमने कनेक्ट कर दिया, एक बैटरी हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दी है। और हमने साथ ही ये मान लिया कि ये जो बैटरी कनेक्ट की है इसकी वोल्टेज है V, यानी कि ये V voltage बैटरी प्रोवाइड करवाएगी इस CAPACITOR को। तो अगर आप यहाँ से V की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहें, यानी कि इन दोनों प्लेटों के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा, अगर आप उसकी वैल्यू फाइंड आउट करना चाहें तो आप लिख सकते हैं V is equal to Q by C। ये हमारे पास कैपेसिटेंस का फार्मूला है, आपको ध्यान होगा, तो वहाँ से हमने लिख दिया यहाँ पे V is equal to Q by C। एक बार फिर से अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो आपको बता देंगे हम कि पहले हमने यहाँ पे कैपेसिटेंस का फार्मूला लिखा था C is equal to Q by V, तो यहाँ से अगर आप V की वैल्यू निकालेंगे तो हो जाएगी Q by C। अब ये तो हमारा पहला काम हुआ। अब दूसरा काम जो आपको करना है, देखिए जैसे ही मैं यहाँ पे ये एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करूँगा V, तो उसकी वजह से यहाँ पे कुछ चार्ज मूव करना शुरू करेगा। चार्ज मूव करना शुरू करेगा मतलब कुछ ना कुछ यहाँ पे कुछ ना कुछ यहाँ पे वर्क डन भी होगा। अब देखिए पूरा वर्क डन निकालने के लिए हम इंटीग्रेट करते हैं। हम शुरू में क्या करेंगे, small amount of work done निकाल लेंगे, यानी कि हम यहाँ पे लिख लेंगे, एक लाइन लिख लेंगे amount of work done. Small लिख लीजिए, शुरू में शुरू में स्मॉल अमाउंट ऑफ निकाल लेंगे हम, small amount of work done to add small charge D Q. देखिए सबसे पहले हम ये देखेंगे कि अगर मान लीजिए डी क्यू चार्ज हमने यहाँ पे ऐड करना हो, स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज अगर यहाँ पे हमें ऐड करना हो, तो work done D Q charge मान लीजिए हमने यहाँ पे स्टोर करना हो, तो वर्क डन भी क्या होगा, स्मॉल ही होगा, क्योंकि चार्ज स्मॉल है तो वर्क डन भी क्या होगा, स्मॉल। अब डी डब्ल्यू की वैल्यू हम यहाँ पे लिख देंगे वी डी क्यू। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये फार्मूला कहाँ से आया। देखिए ये फार्मूला आया हमारे पास, जो हमारे पास पोटेंशियल डिफरेंस की डेफिनेशन थी। वी का एक फार्मूला अगर आपको ध्यान हो कि इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल को हम कैसे डिफाइन करते थे, डब्ल्यू बाई क्यू, यानी कि work done in moving the unit positive charge. तो जब आप यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो डब्ल्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर आप यहाँ से वैल्यू निकालना चाहें तो डब्ल्यू की वैल्यू हो जाएगी वी क्यू, क्योंकि हमने यहाँ पे डी डब्ल्यू लिखा है तो चार्ज भी कितनी वी एज it is रहेगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम रहेगा, और क्यू की जगह पे हम डी क्यू लिख देंगे क्योंकि वर्क डन हमने स्मॉल लिया है। तो देखिए डब्ल्यू वी क्यू था तो डी डब्ल्यू लिखेंगे तो वी डी क्यू, ये हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा। तो आप इसको इक्वेशन नंबर दो लिख देंगे। तो अब देखिए डी डब्ल्यू हमारे पास है वी डी क्यू, तो एक बार फिर से लिख लेंगे इसको थोड़ा सा, डी डब्ल्यू इसको थोड़ा सा मैनिपुलेट कर देंगे। देखिए वी है और वी की जगह पे आप क्या क्यू बाई सी नहीं लिख सकते, ये जो वी था वी की वैल्यू क्यू बाई सी भी तो है, तो इस वी की जगह पे मैं ये क्यू बाई सी यहाँ पे लिख दूंगा, तो फॉर्मूला बन जाएगा इक्वेशन टू की जगह पे वी की जगह पे लिखा मैंने क्यू बाई सी और डी क्यू हमारे पास एज it is रहा। तो देखिए D W is equal to, अब ये हमारे पास एक फॉर्मूला नया बन गया। अब आपको ये तो देखिए small amount of work done है, इसको आप इक्वेशन थ्री भी लिख सकते हैं, लेकिन एक्चुअली में हमें क्या चाहिए है, हमें चाहिए होगा यहाँ पे पूरा वर्क डन। तो उसके लिए देखिए हम क्या करेंगे, तो इस तरीके से आपने देखा कि डी डब्ल्यू की वैल्यू आ गई हमारे पास, ये ये था मतलब अगर हमने डी क्यू चार्ज स्टोर करना हो तो इतना अमाउंट ऑफ वर्क डन करना है। लेकिन मान लीजिए हमें if we want to store, if we want to store Q charge. देखिए अगर डी क्यू चार्ज स्टोर करना है, ऐसे CAPACITOR लिया और इसकी दोनों प्लेटों के बीच में अगर हमने चार्ज स्टोर करना था डी क्यू, तो इतना वर्क डन करना था। लेकिन अगर पूरा चार्ज क्यू स्टोर करना चाहेंगे तो कितना वर्क डन करना होगा, तो डेफिनेटली हमें इस वर्क डन को इंटीग्रेट करना होगा। तो जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो देखिए हम यहाँ पे डी डब्ल्यू को इंटीग्रेट करेंगे तो इस तरीके से आप लिख देना यहाँ पे डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन, और इसी तरीके से Q with respect to D Q by C, इसका भी इंटीग्रेशन। अब इंटीग्रेट करेंगे, देखिए डी डब्ल्यू को इंटीग्रेट करेंगे तो डब्ल्यू। अब देखिए सी यहाँ पे क्या होगा, चार्ज तो सेम होगा, कांस्टेंट होगा, तो इसको हम लिख लेंगे बाहर, इंटीग्रेशन से बाहर, और अंदर बचेगा क्यू डी क्यू का इंटीग्रेशन। अब क्यू को विद रिस्पेक्ट टू इंटीग्रेट करेंगे तो आप जानते हैं भाई क्यू का इंटीग्रेशन अगर आपने करना हो, यहाँ पे अलग से लिख, कर देंगे हम इंटीग्रेशन, तो देखिए ये Q with respect to D Q है, तो फॉर्मूला क्या था, जो पावर थी ये वन तो पावर है, इसमें एक ऐड कर देंगे, तो एक ऐड करेंगे तो क्यू स्क्वेयर, और उसी से पावर से नीचे डिवाइड करेंगे तो टू, तो इंटीग्रेशन हो जाएगा क्यू स्क्वेयर बाई टू। तो देखिए यहाँ पे हम लिख देंगे W is equal to one by C, Q की जगह पे हम लिख देंगे क्यू स्क्वेयर बाई टू। तो फॉर्मूला बना हमारे पास Q square by two C, ये पहला फार्मूला बना। अब आपने ध्यान में रखना होगा ये जो हमने वर्क डन किया है यही वर्क डन आपका स्टोर हो जाएगा इलेक्ट्रोस्टैटिकल पोटेंशियल एनर्जी में। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे हम लिखने जा रहे हैं, लिखेंगे वर्क डन। आपको पहले से पता है वर्क डन वो एनर्जी में स्टोर हो जाता है क्योंकि वर्क और एनर्जी इंटरकन्वर्टेबल है। तो work done will be store in electrostatical, in electrostatical energy, electrostatical energy. तो ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी। इसका मतलब ये हुआ कि हम यहाँ पे लिख सकते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिकल एनर्जी को डिनोट करते हैं म्यू से, और वो किसके बराबर होगी, वर्क डन के बराबर होगी। और वर्क डन की वैल्यू अभी अभी हमने फाइंड आउट की थी क्यू स्क्वायर बाई टू, मतलब क्यू की पावर टू क्यू स्क्वायर, थोड़ा सा और अच्छे से लिख लेंगे यहाँ पे, U is equal to Q square by two C, ये हमारे पास एक फॉर्मूला बना। अब देखिए आप इस फॉर्मूले को और चेंज कर सकते हैं, किस तरीके से चेंज करेंगे। देखिए हम जानते हैं क्यू इज इक्वल टू किसके बराबर होगा, सी वी के बराबर होगा। तो हम इस क्यू की जगह पे सी वी पुट करेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला हो जाएगा यू इज इक्वल टू, अब क्यू का स्क्वायर करेंगे तो मतलब सी स्क्वायर और V square divided by two C. तो इस सी से एक सी की पावर कम हो जाएगी तो इसको हम लिख सकते हैं हाफ सी वी स्क्वायर।
तो ये एक फॉर्मूला बना। एक फॉर्मूला देखिए ये बना हमारे पास, ये वाला। दूसरा फॉर्मूला हमारे पास है, सॉरी, एक फॉर्मूला ये बना था, दूसरा फॉर्मूला ये बना था। एक फॉर्मूला और बना सकते हैं आप यहाँ से, कैसे देखिए, आप यहाँ पे लिख सकते हैं half C V into V, ऐसे भी तो लिख सकते हैं इसको हम। तो हाफ सी वी की जगह पे आप लिख सकते हैं क्या, क्यू, सी वी क्यू के बराबर होगा और ये वी, तो आप इसको लिख सकते हैं हाफ क्यू इंटू we. तो ये तीसरा फार्मूला बना। तो स्टूडेंट तीन फार्मूले बनेंगे हमारे पास चार्ज स्टोर के। पहला होगा Q square by two C, दूसरा होगा हाफ सी वी स्क्वायर, ये ज़्यादातर यूज किया जाता है हाफ सी वी स्क्वायर, और एक क्यू वी बाई टू। तो I hope student video अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.